नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं chanakyaniti की, जो कि acharya chanakya ने लिखी है। chanakya का परिचय कोई देने की ज़रूरत नहीं है। वे एक कुशल राजनीतिज्ञ, अर्थशास्त्री और महान शिक्षाविद माने जाते थे और माने जाते हैं। acharya chanakya ने nitishastra नामक एक ग्रंथ लिखा था। उसमें उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें बताई है, तरक्की, धन, विवाह और व्यापार समेत कई चीज़ों के लिए। और बहुत उनकी बातें थोड़ी कठोर और कड़वी ज़रूर होती हैं, पर वो बहुत ही हमारे लाइफ में उपयोगी होती हैं। तो सुनिए, सबसे पहली बात जो chanakya जी ने बताई है अपने शास्त्र में, अपना दुख ना बताएं। acharya chanakya कहते हैं कि किसी से भी आपको अपना दुख नहीं बांटना चाहिए। दुख की चर्चा करने से वो बढ़ता है। आपकी बात सुनकर सामने वाले को आप पे सहानुभूति दिखानी होती है, लेकिन पीठ पीछे वो आपका उपहास करता है। इसीलिए आपको किसी को भी अपनी बात नहीं बतानी चाहिए कि वो किस तरीके से आपकी स्थिति को आलंकन करेंगे, इसका आपको पता नहीं होता है। तो ये एक दुख का बहुत बड़ा कारण है, आप किसी को आपका ना दुख शेयर ना करें। दूसरी बड़ी बात यह है, प्रेम संबंधों को न करें जाहिर। chanakya कहते हैं कि किसी से भी अपने प्रेम संबंधों की चर्चा नहीं करनी चाहिए, वरना आपके लिए भविष्य में मुश्किल खड़ी हो सकती है। तीसरी बात है, धन की चर्चा ना करें। नीति शास्त्र के अनुसार किसी भी अनजान व्यक्ति के सामने आपको अपने पूंजी, प्रॉपर्टी और जो भी धन है उसके बारे में बात नहीं करनी है। धन के मामले में किसी पर भी विश्वास करना बहुत मुश्किल होता है। ऐसे में धन से जुड़ी बातें खुद तक रखनी चाहिए। परिवार की बुराई न करें। चौथी और बहुत इम्पोर्टेंट बात यह है शास्त्र नीति के अकॉर्डिंग कि अपने परिवारजन की, परिवार की कोई भी बुराई ना करे, बाहर जाके किसी से कोई बात शेयर ना करे। chanakya कहते हैं किसी के सामने अपने परिवार की बुराई नहीं करनी चाहिए। जो व्यक्ति आपकी बातें सुन रहा है, भविष्य में आपको इसी बात के लिए वो नीचा दिखा सकता है या लोगों के सामने अपमानित कर सकता है। इसलिए परिवार की बातों को बाहर नहीं शेयर करना चाहिए। और आखिरी पांचवी बात यह है, आंख मूंद कर भरोसा न करें। chanakya जी कहते हैं कि अगर आप किसी पे भी भरोसा करते हैं आंख मूंद कर, तो आप अक्सर धोखा खाते हैं। इसीलिए किसी पर भी विश्वास करने से पहले 4 बार सोचना चाहिए। तो दोस्तों, ये है जो 5 इम्पॉर्टेंट बातें जो chanakya जी ने लिखी है और कही भी है, जो थोड़ी सी हमारे लिए सख्ती वाली हो सकती हैं, पर लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको आगे बढ़ना है, सफल होना है, तो chanakyaniti ज़रूर पढ़िए। उसमें काफ़ी सारी अच्छी अच्छी चीज़ें और भी दी हैं, तो मैं आपको अगले वीडियो में या कभी किसी और वीडियो में बताऊंगी। तो आज के लिए इतना ही है। Take care, thank you.